नमस्कार दोस्तों, star iq में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज है 27 सितंबर और 27 Sept 2020 के नेशनल और इंटरनेशनल current affairs इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं। आइए स्टार्ट करते हैं हम लोग हमारी वीडियो को। अगर आपको मेरे द्वारा पढ़ाए गए सभी लेक्चर्स का पीडीएफ फाइल चाहिए तो आप मेरे telegram channel star IQ PDF को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। Star iq quiz के नाम से टेलीग्राम ग्रुप है, आप इसे भी ज्वाइन कर लीजिएगा। आज का पहला सवाल पढ़ते हैं कि पद्मश्री और किस पुरस्कार से सम्मानित मशहूर गायक एस पी बाला सुब्रमण्यम का हाल ही में बावन वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। तो इनको कौन सा अवार्ड मिला हुआ है जिनका अभी हाल ही में बावन वर्ष की उम्र में निधन हुआ है? तो ये पद्म भूषण अवार्ड से सम्मानित थे और इनका अभी हाल ही में निधन हो गया है बावन वर्ष की उम्र में, जो कि आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं। ये इन्होंने छह भाषाओं में चालीस हजार से भी ज्यादा गाने गाए हैं। बॉलीवुड में कमल हसन, संजय दत्त, सलमान खान की रोमांटिक फिल्मों में सबसे लोकप्रिय गाने इन्हीं के ही गाए हुए हैं, बाला सुब्रमण्यम के ही। और अब ये इस दुनिया में नहीं रहे। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन हमारा है कि इनमें से किस यूनिवर्सिटी के शोधकर्ताओं ने स्टूडेंट को संक्रमण से बचाने के लिए बुक सैनिटाइजिंग मशीन विकसित की है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप समझिएगा कि आ, किताबें हैं, किताबों से भी संक्रमण फैल सकता है। इस करके जो है क्या किया कि लाइब्रेरी से अगर बुक लेके आएंगे या कहीं से भी उनका बुक को सैनिटाइज करवाना है तो यूवी ब्लास्टर लगाया गया है इस मशीन के अंदर और उसको किताबों को जो है इस मशीन के अंदर रखा जाएगा और थोड़ी देर के बाद में किताबें जो हैं संभावित अगर कोई वायरस है या कुछ भी चीजें हैं तो अच्छे तरीके से साफ हो जाएगी। ऐसा इस मशीन का निर्माण करने वाली यूनिवर्सिटी का नाम है North Eastern Hill University. C option जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक है, जो कि आपको फोटो में दिखाई दे रही है, यही है वो मशीन। ये North Eastern Hill University Shillong में स्थित है और नॉर्थ ईस्टर्न हिल यूनिवर्सिटी ने के जो रिसर्चर हैं उन्होंने ही जो है स्टूडेंट को संक्रमण से बचाने के लिए एक बेहतरीन इनोवेशन करते हुए एक बुक सैनिटाइजिंग मशीन बनाई है। इस मशीन के अंदर एक राउंड में लगभग 45 मिनट में डेढ़ सौ किताबें जो है वो सैनिटाइज की जा सकती है और एक किताब को सैनिटाइज करने का खर्च लगभग 20 पैसा आता है। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं हम लोग। निम्न में से किसी दूरसंचार कंपनी ने भारत सरकार के खिलाफ बीस हजार करोड़ रुपए का रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स का केस जो है वो जीत लिया है? तो अभी हाल ही में बीस हजार करोड़ रुपए का रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स का केस जो जीता है, इस कंपनी का नाम है वोडाफोन। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। क्या है ये पूरा मामला? देखिएगा, दो हज़ार सात में हांगकांग के एक हेचिसन ग्रुप के मालिक है जिनका नाम है हेचिसन हामपोआ। उनसे इन्होंने मोबाइल बिजनेस एस्पार में सड़सठ परसेंटेज हिस्सेदारी ग्यारह अरब डॉलर में खरीदी थी और ये हिस्सेदारी जो है नीदरलैंड और केमेन आयरलैंड के स्थित कंपनियों के जरिए ली गई थी।
इस डील पे भारत का इनकम टैक्स डिपार्टमेंट जो है उन्होंने वोडाफोन से कैपिटल गेन टैक्स मांग करने लग गया उसी टाइम से। हालांकि कैपिटल गेन टैक्स जो है उसको चुकाने पर राजी हुई थी ये कंपनी, लेकिन उसके बाद में भारत सरकार ने उनसे रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स की भी मांग करने लग गए। यानी कि यह डील 2007 में हुई थी और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट लगातार जो है विद होल्डिंग टैक्स की मांग कर रहा था। इसके बाद कंपनी ने 2012 के अंदर इस डिमांड के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में केस दर्ज किया और सुप्रीम कोर्ट ने 2007 में अपने फैसले में कहा कि वोडाफोन ने इनकम टैक्स एक्ट 1961 को ठीक से समझा है और 2007 में यह डील टैक्स के दायरे में नहीं थी, तो अब इस पर कोई टैक्स नहीं लगाया जा सकता। हालांकि बाद में फिर भारत सरकार ने एक एक्ट 2012 के तहत ही रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स लागू कर दिया, यानी कि सरकार ने 2012 में यह कानून बनाया और 2007 में ही जो है टैक्स का काम कर दिया। अभी कानून ही 2012 में बनाया तो 2007 में जो समझौता हो गया तो टैक्स किस बात पे लगाओगे आप लोग। फिर वोडाफोन ने 3 जनवरी 2013 को कहा कि 14,200 करोड़ रुपए का टैक्स मांगा गया है, इसमें प्रिंसिपल और ब्याज वगैरह सब कुछ पेनल्टी वगैरह जो है वो तो अच्छे से जोड़ी भी नहीं थी। और 10 जनवरी 2014 को इस फैसले की चुनौती के लिए दोनों पक्ष में सहमति भी नहीं बनी थी। और इसके बाद में 12 फरवरी को, दो बारह फरवरी 2016 की बात है, तब वोडाफोन पे जो है भारत सरकार की तरफ से 22,100 करोड़ रुपए का टैक्स का नोटिस दिया। तो उसके बाद में ये चले गए अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के अंदर चले गए, ठीक है। और अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय द हेग कोर्ट ने क्या कहा कि भारतीय टैक्स डिपार्टमेंट ने निष्पक्ष और बराबरी से काम नहीं लिया, इस वजह से ये फैसला हक में गया वोडाफोन के। तो एक शॉर्ट सी बात आपको मैंने बता दी है यहाँ पे। आगे बढ़ते हैं हम लोग। इफ्की के कौन से संस्करण का आयोजन नवंबर में स्थगित करते हुए अगले साल 16 से 24 जनवरी तक आयोजित करने की घोषणा की गई है। इसका है ये इक्यावनवां संस्करण। इफ्की का मतलब है international film festival of India. ये 28 से 20 से 28 नवंबर तक होने वाला था, ठीक है, गोवा के अंदर, लेकिन अब इसे टाल दिया गया है। और ये टाल के कौन से साल में चला गया है, 2021 में 16 से 24 जनवरी तक होने वाला है, ठीक है। और इस international film festival of India की स्थापना कब हुई थी, 1952 के अंदर हुई थी। और इसका आने वाले टाइम में जो आयोजन है वो डिजिटल और यूं कहिएगा आप लोग के साथ में ऑफलाइन दोनों ही तरीके से जो है किया जाएगा। निम्न में से किस देश ने भारत समेत तीन देशों की यात्रा पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो सऊदी अरब ने प्रतिबंध लगाया है कोविड नाइनटीन को चलते हुए। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक है। भारत के अलावा इसमें ब्राजील और अर्जेंटीना भी शामिल है, ठीक है। इसके अलावा जो लोग इन देशों से यात्रा करके आए हैं उनकी चौदह दिनों के लिए आइसोलेशन में उन्हें रखा गया है। खैर ये तो सभी देशों के अंदर चल ही रहा है। ये बात मैं सऊदी अरब की कर रहा हूं तो यहाँ की राजधानी रियाद है, करेंसी रियाल है, ठीक है। और सलमान मोहम्मद जो है वो यहाँ के राजा है, ठीक है, बिन सलमान मोहम्मद ऐसे करके इनका पूरा नाम सा है।
हाल ही में किस रेल राज्य मंत्री का पैंसठ वर्ष की उम्र में कोरोना के कारण निधन हो गया है? रेल राज्य मंत्री जिनका नाम है सुरेश अंगड़ी, ठीक है, अरे इनका अभी हाल ही में पैंसठ वर्ष की उम्र में कोरोना की वजह से जो है निधन हो गया है, जो कि आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं। ये ये 2004, 2009, 2014 और 2019 में बेलगाम से लोकसभा चुनाव जीतकर सांसद बने हैं, ठीक है। और के साथ में जो है ये इससे पहले जो है काफी टाइम हो गया है और इन्होंने जो है राज्यसभा के सांसद का पद भी संभाला है और कर्नाटक की बेलगाम सीट से चार बार लोकसभा के सांसद बने हुए हैं, 2004, 9, 14 और 2019, ठीक है। अब ये इस दुनिया में नहीं रहे। सचिन तेंदुलकर का रिकॉर्ड तोड़ते हुए केएल राहुल आईपीएल में सबसे तेज कितने हजार रन बनाने वाले भारतीय बल्लेबाज बन गए हैं? आईपीएल में ये 2000 रन बनाने वाले सबसे तेज भारतीय बल्लेबाज बन गए हैं। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक है, जो कि आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं, यही है केएल राहुल। और सचिन तेंदुलकर ने यह रिकॉर्ड तिरसठ पारियों में बनाया था, लेकिन इन्होंने साठ ही पारियों में 2000 रन बना दिए हैं। और जबकि क्रिस गेल जो है आईपीएल में सबसे तेज 2000 रन बनाने वाले आ, सभी बल्लेबाजों से जो है ऊपर है। उन्होंने 48 मैच में 2000 रन पूरे कर लिए थे। वेस्ट इंडीज की स्टेफनी टेलर महिला टी ट्वेंटी में 3000 रन बनाने वाली कौन सी खिलाड़ी बन गई है? तो वेस्ट इंडीज की स्टेफनी टेलर महिला टी ट्वेंटी में 3000 रन बनाने वाली दूसरी खिलाड़ी बन गई है। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक है, स्टेफनी टेलर आपको फोटो में दिखाई दे रही हैं। अच्छा, इनसे पहले ये दूसरी है, पर पहली कौन है? तो पहली जो खिलाड़ी है पहले नंबर पे न्यूजीलैंड की सूजी बेट्स है, न्यूजीलैंड की सूजी बेट्स जो कि आपको फोटो में दिखाई दे रही हैं ये, ठीक है। और इन्होंने 119 मैच में बत्तीस सौ तिरतालीस रन बनाए हैं, जबकि दूसरे स्थान पर स्टेफनी टेलर है, इन्होंने 105 मैच में मैच के अंदर 3020 रन बनाए हैं। और इस लिस्ट में टॉप फाइव में तीन ही महिला खिलाड़ी हैं, ये बात भी आप याद कर लीजिएगा। योग ब्रेक प्रोटोकॉल से जुड़ी गतिविधियों को बढ़ावा देने के लिए किसने हाल ही में योग हेतु अवकाश योग ब्रेक की शुरुआत की है? काम करते करते थक जाएं तो योगा के लिए ब्रेक लिया जा सकता है और इसकी शुरुआत की है भारत के अंदर आयुष मंत्रालय के द्वारा। डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक रहेगा। आयुष मंत्रालय ने ही जो है 2019 में पांच मिनट का योग ब्रेक प्रोटोकॉल डेवलप किया था और अब इसे जो है लागू करने का वक्त आ गया है, ठीक है। और आयुष मंत्रालय के जो हमारे इंडिपेंडेंट चार्जेस मंत्री के पास में उनका नाम है श्रीपद येसो नायक। इसकी स्थापना हुई थी 9 नवंबर 2014 को। 26 सितंबर को दुनिया भर में कौन सा दिवस मनाते हैं? तो 26 सितंबर को दुनिया भर में दिवस मनाया जाता है विश्व मूक बधिर दिवस। इसको इंग्लिश में कहते हैं, इंग्लिश में कहते हैं वर्ल्ड डेफ डम्प डे कहा, कहा करते हैं। इसका उद्देश्य ये है कि बागीरों के लिए सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक अधिकारों के प्रति लोगों में जागरूकता उत्पन्न करना और साथ के साथ समाज और देश में उनकी उपयोगिता के बारे में भी बताना इस दिवस का मेन उद्देश्य है ये, ठीक है। जो लोगों को सुनाई नहीं देता है, बोल नहीं सकते हैं, वो साइन लैंग्वेज का सहारा लेते हैं, ठीक है।
चलिए इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। पर आपके लिए क्वेश्चन है कि निम्न में से पहली महिला को राफेल उड़ाने का, लड़ाकू विमान उड़ाने के लिए चुना गया है, इनका नाम क्या है? कोमल सचदेवा, शिवांगी सिंह, अंजलि सिंह या अवनी चतुर्वेदी? बताइए विस्तार से आप लोग इसके बारे में। तब तक के लिए इजाजत लेता हूं, धन्यवाद।